है अर Smoke मुझे क्या जूरूत एंद अ कि के बिजनस में नहको यार्व तो मेरा किशा या है इतना मेरा खर्चा जा रहा प्लानिंग की यह सब मुश्वल फंड में पैसा लगाऊंगा अच्छा खासा रिटर्ण मिलेगा यही सब होता है ना पैरे क्रिष्णा मेरा नाम संदीप लाल है रिटार्मेंट प्लानिंग के बारे में जितने भी मिद्स हैं शायद आपको इस बार सोचने का थोड़ा सा नया नाजिज़ा रिया दूं रिटार्मेंट प्लानिंग क्यों होती है रिटार्मेंट प्लानिंग आपके उस बच्चे के लिए होगे जो आपके 20 साल के बाद नज़र आएगा 20 साल के बाद कौन सा बच्चे नज़र आएगा यही सोच रहे ना गानों सुना है उमर 55 के दिल 55 का होता है 60 साल के बाद अक्सर आदमी बच्चे सके समान हो जाता है क्योंकि बहुत सारी जिमेदारियों से मूख तो हो जाता है उस समय तक बच्चे की शादी हो चुकी होती है बच्चे अच्छे से पढ़ चुके होते हैं बच्चे इल्द कमा रहे होते हैं और ये समय होता है उनके रिलेक्स होनेगा लेकिन कई बार वो रिलेक्स नहीं हो पाते मैंने देखा है मैसूस किया है उनकी छोटी छोटी जो इक्छाएं होती है न वो मरने लगती है वो अपने बच्चों की डिपेंडेंट हो जाते हैं कि बच्चे अगर देंगे तब वो इधर इन्वेस्ट कर पाएंगे उधर दान दे पाएंगे कि उधर काम कर पाएंगे किसी कोई मंदिर में काम कर पाएंगे या किसी की शादी करवानी हो मलों दान धर्म करना हो वहां कर पाएंगे अपने जो कहीं पल्लो से 5-10 रुपए करके वो किसी शादी में है किसी क्वाशिरवाज जब देना होता है तो वो खटा करते रहते हैं 5-10 रुपए जब वो खटा करके देते हैं तो यह सोचते हैं कि काश कुछ पैसे और होते तो और दे पाता या दे पाती और जब बच्चों को बच्चों पे बोलते हैं तो कई बार बच्चे दे भी देते हैं और कई बार बच्चे हिचकते भी हैं क्योंकि तब तक उनकी लैविल्टी इस फिक्स हो चुकी होती है उस लेविल्टी में आपकी लेविल्टी में समझोता करते हुए कही ना कहीं कुछ कमी रह जाती है और ये अक्सर कभी कबाद खल जाता है जब उस उम्र में वो उम्र ऐसी होती है उस में सपोर्ट चाही होता है क्योंकि 20 से 30 साल का मोमेंटम आप 30 से 40 में नहीं ला सकते हैं 30 से 40 साल का मोमेंटम आप 40 से 50 में नहीं ला सकते हैं और 40 से 50 का मोमेंटम आप 50 के बाद नहीं ला सकते हैं आपका मोमेंटम धीरे-धीरे कम होने लगता है गिरने लगता है अक्सर जो हमारे खर्चों पर गाज किरती है उसमें ज्यादतर मेडिकल के खर्चे होते हैं क्योंकि ओल्डेच में सबसे ज्यादा खर्चा मेडिकल पर होता है सारे खर्चे आपके कवर नहीं है और अगर कोई ऐसा खर्चा लग गया तो एक देड़ लाग कहीं नहीं गया, उड़ाई लाग कहीं नहीं गया, केसिस होते हैं कि बहुत ज़्यादा भी पैसा लगता है, कम भी पैसा लगता है, फिर दवाईयों पर ही आदमी निकलने लगता है, लेकिन दवाईओं कर खर्ठा इतना हो जा halten तो सबसे जयाधा जो खर्चा मारता है वो अज रिए कि रइगुलर आपका खांपान में आपकर गिरने लगता है क्योंकि आप जो स्टम पर अपने पे खर्चां पान में खर्चा करते थे, वो अपने बुरापे में खर्चा नहीं कर पाते ρेत 됐 कि कि इसलिए वो लिटायमेंट के टाइम पर डानिंग जबूरी है आप जो खर्चा अभी कर रहे हैं इंजिनियर बोल रहा है या कोई बड़ा से बड़ा बिजनस्मेन बोल रहा है कि मुझे जुरूरत नहीं है मेरे पास बहुत पैसा है सर आपका आदे से ज्यादा पैसा तो बैंक खाली है EMI, Loan के इंट्रेस्ट, बैंक, बैंक वो सब चूस लेगी आपका खर्ट रजाएं आप एक बार डगमगा है, बस बैंक धर लेगा, वो नहीं रुकेगा कई बार वो आपके अपनों के सेविंग पर दकाज गर जाती है गिनी नहीं चाहिए, वो पैसा जो भी बचाया हुआ है, वो सिफ आपके बच्चों का है इसलिए रिटामेंट प्लानिक के बार में सूचिए मेरा नाम संदीप लाल है, मैं इंशुरेंस एडवाईजर हूँ हेल्थ में मैंने महसूस किया हुआ है, देखा हुआ है, जहिला हुआ है, जिन्दगी लाइफ इंशुरेंस प्लानिक में मैंने देखा हुआ है मैंने बहुत लोगों प्लानिक देखी हुई है, बहुत लोगों की जो बोलता है, मिस प्लानिक देखी हुई है कहां अदमी गरबढ़ाता है कहां अदमी बच जाता है यह सब मैंने मैसूस किया हुआ है उसी के अनुभव पर आप से बात कर रहा हूं मैं अगर इंशूरेंस के लेक्टेट किसी के कोई क्वैली हो तो क्रिप्यार संपर्ट करें मेरा नाम नीचे टेग लाइन में परिकिष्णा दुबारा से संदीपलाल आपका हमदम आपका दोस्त इंशूरेंस के रास्ते में आपकी जिन्दकी के प्लानी के रास्ते में आपका साथी